दोस्तो आज हम आपको एक ऐसी ओस्दी के बारे में बताएंगे जो की बिल्कुल गुणों से भरपूर है पेट की हर परकार की बीमारी से यह आपको छुटकारा देगी और पूरे भारत वरस में यह पाया जाता है और बिल्कुल ही कम खर्चा इसके खरीदने पर आता है बिल यह आपको पारक में या फिर सड़कों पर बिल्कुल आसाने से मिल जाएगी मई और जून के महीने में यह फली लग जाती है जो की धिर धिरे पकर इस्ट्रे की तयार हो जाती है और इस अमलतास की फली को आप पंसारी की दुकान से जहां पर आयरवेदिक द्वाईया मिलत लगनों से बिल्कुल आसाने से आप कर सकते हैं मैं दोस्तों इसके सबसे परमुक्ष अज़कर हमारे कभ़ को कि होती हैं सबीकों कि समया होती है पिट के बिमारियां जैसे ऐसे गज़ार होना एफारा होना पेड़ा बना पेट में दर्द रहना भूपने लगना इस प्रका तो दोस्तों यह गुनों से बिल्कुल भरपूर है लाकों खर्च करने के बाद भी जब बीमारी नहीं जाएं तो आप एक बार इसका प्रियोग जरू करके देखना जो बीमारी मैंने आपको बताई कब्ज में तो यह बिल्कुल रामबान है तो अब हम आपको बताएंगे कि यह किस परकार से आपने इसका प्रियोग करना है तो दोस्तों यह बिल्कुल सक्त होती है देखिए और इसके अंदर यह काले काले से बीज होते हैं अब मैं आपको पूरण जानकारी दूँगा कि आपने इसका सेवन कैसे करना है कब करना है कितना करना है तो आईए देखते हैं दोस्तों देखिए इस तरह की पकी हुई आपने फली लेनी है इतना टुकड़ा काफी है लगभग एक फिट के क्रीम मैंने अमलतास के फली को लिया है आपने कची फली नहीं लेनी यह देखिए यह बिल्कुल गुद्दा यहां से बिल्कुल यह पका हुआ है तो आपने क्या यह देखिए अंदर से यह आपको इस तरह की नजराती है यह देखिए बिल्कुल अच्छी त्रह से पकी हुई है यह अमलतास के फली बहुत ही फाइदेमन होती है कम्स की बिमारी को बिलकुल एक सम कर लेगी लेकिन आपने यह नियमित रूप से लेनी है रात को सोते वक्त इसका सेवन आपने करना है इस तरह से आपने बारिक कर लेना है यह देखिए दोस्तों यह देखिए मैंने इस तरह से बिलकुल इसको बारिक कर लिया है तो दोस्तों आपने भी एक फिट अमलतास की फली को लेना है और इस तरह से थोड़ा सा छुटे-छुटे चुकडे कर लेना है यह बहुत ही गुंकारी है पेट की किसी भी परकार की समस्या हो कब्स को तो यह बिल्कुल जड़ से ही खतम कर देती है बाकी भूक नहीं लगती जिनको उनको भी फायदा होता है और ऐसी डिटी बनती है गैस की समस्या जिनको होती है पेट में दर्द रहता है उनके लिए बहुत ही फायदय बंद है अब हम एक गिलास पानी लेंगे मैंने एक गिलास पा पानी को बारिक किया था इसके अंदर डाल देना है दोस्तों बिल्कुल जब यह पकने लग जाए काला रंका हो जाए बिल्कुल अच्छी तरह से काड़ा तयार हो जाए आपने तब तक इसका आपने गरम करते रहना है इसको अमलतास के फली जो मैंने इसमें डाली यानि कि मैंने एक गिलास पानी लिया और जब यह आधा रह जाए तब तक आपने इसको अच्छी तरह से उबालते रहना है मैंने जब से इस दवाई का प्रियोग किया तब से लेकर आज तक मुझे कभी कब्ज की समस्या नहीं हुई आपने जब आधा गिलास पानी रह जाए तो इ मैंने काडा बनाया इसका सेवन आपने रात को सोते वक्त करना है रात को खाना खाने के बाद सोते वक्त आपने इसका प्रियोग करना है यह देखिए लगभग आधा गिलास यह रह गया तो आपने इसका सेवन रात को सोते वक्त करना है बहुत ही गुणकारी है यह उठेंगे और आपको कब्ज की समस्या बिल्कुल खतम हो जाएगी तो दोस्तों आपको अगर हमारी वीडियो देखने के बाद फायदा हुआ हो तो हमारी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें ताकि अन्य लोगों को फायदा मिले धन्यवाद साथियो